ये है दिली दर्पन प्रेसिडियम और प्रूड़न्स विवाद में अब प्रूड़न्स मैनेजमेंट खुलकर दिली दर्पन टीवी के साम्याए है प्रूडेंस ने दिली दर्पन टीवी को पेपर्स दिखाते वे साफ किया कि प्रेसिडियम में CEO पदसर जीयस मठारू ने साल 2017 में ही त्याग पत्र दे दिया था प्रूडेंस मेनेजमेंट ने द्वार का अशोग विहार स्कूल का नाम प्रेसिडियम से प्रूडेंस किये जाने पर कहा कि प्रेसिडियम कई तरह की financial scheme चला कर अभिभावकों का भरोसा जीत रहा था कि उनके बच्चों से 12 तक की फीस नहीं ली जाएगी प्रूडेंस ने ये भी साफ किया कि प्रेसिडियम के 13 primary school मानेत्या प्राप नहीं थे अभिभावकों को लग रहा था जैसे प्रेसिडियम ही अशोग विहार और दौारका स्कूलों की मालिक है जबकि ऐसा नहीं है यही वज़ा है कि इन तीनों स्कूलों ने अपने स्कूल क का नाम बदल कर प्रूडेंस रख लिया और दिल्ली शिक्षन इदेशाले को लिखित में सब तथ्यों से अवगत कराते हुए इसकूलों के नाम परिवर्टित किये गए हैं और वो ही आधार बनाया है नाम चेंज करने का प्रूडेंस ने अभी भावकों को भरोसा दिया है कि नाम परिवर्टन से स्कूल और उनकी क्वालिटी में कोई कमी नहीं आएगी स्कूल में प्रिंसिपल, टीचर और स्टूडेंट वही हैं और यही असली ब्रेंड है लेकिन साथ ही भरोसा भी दिया है कि अभी भावकों और बच्चों के हितों के साथ प्रूडेंस हमेशा खड़ा रहेगा जिन अभी भावकों को इन तीनों स्कूलों में उनके बच्चों के फीस माफी का कमिटमेंट मिला है उसे प्रूडन्स बच्चों के हितों और मानफता के नाते पूरा करेगा प्रूडन्स प्रबंधन प्रमुक जीयस मठारू ने लिखित में प्रेसिडियम की शिकायत पुलिस और शिक्षा निदेशाले को की है साथी उन खबरों और चर्चाओं का भी खंडन किया है जिसमें प्रेसिडियम और प्रूडन्स के बीच मिली भगत के आरोप है प्रूडन्स में अभी भावकों से कहा है कि वो डिटेल देश जीयस मठारू उनके साथ है दिली दरपन टीवी के लिए राजेंद्र स्वामी की रिपोर्ट लेटेंस खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल दिली दरपन टीवी पर खबरों की कवरिज और विज्यापनों के लिए संपर्ख करें इस नमबर पर